नमस्कार दोस्तों, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। सबसे पहले अगर हम ग्लोबल मार्केट्स की बात करें तो वहाँ पे हमें लगता है कि जियोपॉलिटिकल टेंशन्स बढ़ते जा रहे हैं। ब्रेंट क्रूड ये एक सबसे बड़ा इंडिकेटर होता है और ब्रेंट क्रूड अभी 83 84 डॉलर्स के करीब ट्रेड कर रहा है। अभी अगर कुछ दिन पहले की अगर बात करें तो ये 75 77 डॉलर्स के करीब ट्रेड कर रहा था। अगर हम डब्ल्यू टी I की बात करें तो वहाँ पे भी हमने आ, उसी प्रकार का एक अपवर्ड ट्रेंड देखा है और वो भी 79 80 डॉलर्स के करीब आ चुका है। तो बिकॉज ऑफ दिस मुझे लगता है कि जियोपॉलिटिकल टेंशन्स की वजह से मार्केट्स में अपसाइड थोड़ी कम हो सकती है। बॉन्ड यील्ड 4.13 के करीब स्टेबल है और डॉलर इंडेक्स 103 के ऊपर स्टेडी हो गया है। इसके अलावा अगर हम जापान की बात करें तो वहाँ पे आज तेज़ी दिखाई दे रही है एशियन मार्केट्स में और उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि वहाँ पे एनर्जी प्रोड्यूसर और साथ ही साथ कुछ ऑयल बेस्ड कंपनीज में तेज़ी बन रही है। बट एवरग्रैंडे जो वर्ल्ड्स एक लीडिंग रियल एस्टेट प्लेयर था उसे लिक्विडेट करने का ऑर्डर हांगकांग कोर्ट ने दिया है, जो एक सबसे बड़ा निगेटिव और सबसे बड़ा सेटबैक उस पर्टिकुलर कंपनी के लिए और साथ ही साथ चाइनीज़ कंपनी के लिए हो सकता है। फाइनली अगर हम हांगकांग अपने गिफ्ट निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे हमने अच्छा खासा इजाफा देखा है। नियरली 120-130 पॉइंट की तेज़ी यहाँ पे दिख रही है और उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि जो डोमेस्टिक क्यूज़ है, जो इंडिया बेस्ड क्यूज़ है, वो काफ़ी सकारात्मक है और इसी वजह से हमें लगता है कि गिफ्ट निफ्टी एक पहले दिन जो एक एक्सपायरी का जो फर्स्ट डे है उसकी शुरुआत 100 पॉइंट्स हायर के बेसिस पे कर रहा है। साथ ही साथ हमें इस हफ्ते में बजट को यानी कि इंटरिम बजट को भी फेस करना है और इसी वजह से हमें लगता है कि मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल हो सकता है। 21,550 ये मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट ट्रेंड डिसाइडर लेवल रहेगा। 21,550 के ऊपर निफ्टी ग्रेजुअली 22,150 तक भी जा सकता है क्योंकि ये बजट का वीक है और साथ ही साथ हाई लोअर लेवल्स में 20,900 के भी लेवल्स ये रीच कर सकता है। स्ट्रेटजी हमारी कुछ लॉन्ग पोजीशंस बनाने की होनी चाहिए अगर निफ्टी 21,550 के ऊपर सस्टेन होने की कोशिश करता है तो उस केस में 21,750 से लेकर 850 तक के लेवल्स हम देख सकते हैं। लेकिन कोई भी लॉन्ग पोजीशंस हो तो हमें लगता है कि 21,850 से लेकर 22,150 के रेंज में कम करना फ़ायदेमंद रहेगा। साथ ही साथ अगर मार्केट में अगर कोई गिरावट अगर आती है और अगर मार्केट कंसिस्टेंटली 21,550 के नीचे अगर होल्ड होता है तो फिर हम एक बार वापस 21,250 के लेवल्स रिविजिट कर सकते हैं और 21,250 के नीचे फिर मार्केट में वीकनेस और बढ़ेगी जो निफ्टी को शायद 20,900 या 800 तक लेके जा सकती है। तो जैसे हमने कुछ कॉन्ट्रा व्यू 22,150 के करीब रखा है, वैसे ही हमें contra view of contra view of going long रखना है अराउंड 20,900 से लेकर 800 के रेंज में। इन लेवल्स के करीब आप कुछ लॉन्ग की पोजीशंस बना सकते हैं। बैंक निफ्टी यहाँ पे भी हमें लगता है कि एक 45,500 का इम्पोर्टेंट ट्रेंड डिसाइडर लेवल है। बेस्ट के सिनारियोज में हम 46,000 और 46,900 के लेवल्स देख सकते हैं। वर्स्ट के सिनारियोज में हम 44,000 से लेकर 43,750 के भी लेवल्स देख सकते हैं। तो 43,750, 44,000 के करीब कॉन्ट्रा व्यू के बेसिस पे लॉन्ग पोजीशंस बनानी चाहिए और पोजीशंस को कम करना है बिटवीन 46,500 से लेकर 46,900 के रेंज में। फाइनली अगर हम कुछ इंडेक्स हेवीवेट्स की बात करें तो यहाँ पे HDFC बैंक में एक स्पेसिफिक न्यूज़ फ्लो था, उसकी वजह से अगर स्टॉक में तेज़ी बनती है तो 1500 और 1550 के लेवल्स ये एक इंपॉर्टेंट हर्डल्स रहेंगे। रिलायंस के लिए 2750, 2760 ये एक इंपॉर्टेंट हर्डल है। उन लेवल्स के करीब हमें लगता है कि वापस से एक बार प्रॉफिट टेकिंग प्रेशर बढ़ सकता है। बट अगर हम मेटल्स की बात करें तो यहाँ पे कुछ तेज़ी बनी है और टाटा स्टील, स्टील अथॉरिटी और साथ ही साथ नैल्को, ये एक तीन स्टॉक के ऊपर आपका फोकस होना ज़रूरी है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। आप सभी के लिए आज का दिन मंगलमय रहे। धन्यवाद।